दिल्ली के जहांगीरपुरी इलाके में 2 साल के बच्चे की मौत पर लगे बेहद संगीन आरोप। ससुराल वालों का आरोप, कलयुगी मां ने अपने 2 साल के बच्चे को जहर देकर मारा। आंगनवाड़ी में काम करने वाली महिला ने 2 साल के बच्चे को दिया जहर। घर के बाहर आने जाने में बच्चे की वजह से दिक्कत होने की कही बात। मामूली सी बात के चलते सामने आई कलयुगी मां की करतूत। राजधानी दिल्ली के जहांगीरपुरी इलाके से एक ऐसा मामला सामने आया है जिस पर शायद ही कोई यकीन कर पाएगा। अपने कानों से सुनकर भी किसी को इस बात पर यकीन नहीं होगा कि मां अपने 2 साल के बच्चे को खुद जहर देकर मौत की नींद सुला सकती है। लेकिन ऐसे संगीन आरोप जहांगीरपुरी की रहने वाली एक महिला पर लग रहे हैं। मामला जहांगीरपुरी के जय ब्लॉक का है। दर्शन 2 साल का मासूम बच्चा हर रोज की तरह सुबह सोया हुआ था। परिवार वाले उसे खेलने के लिए बुला रहे थे, लेकिन लगातार मां उसे बुला रही थी, लेकिन बच्चे को नीचे नहीं भेजा तो वह खुद बच्चे से खेलने के लिए ऊपर चले आए, जहां बच्चा बेसुध पड़ा हुआ था। तभी सास ने अपने बेटे को बुलाया और जब बेटे ने 2 साल के मासूम बच्चे को उठाया तो उसके मुंह से झाग निकल रहा था। इसके बाद से ही लगातार ससुराल वाले बच्चे की मां पर आरोप लगा रहे हैं कि उसी ने अपने 2 साल के बच्चे को मौत की नींद सुला दिया। आनन फानन में पूरे मामले की जानकारी पुलिस को दी गई। पुलिस बच्चों को लेकर तुरंत तलवार के साथ अस्पताल पहुंची, जहां बाबू जगजीवन राम अस्पताल में डॉक्टरों ने बच्चे को मृत घोषित कर दिया। अब फिलहाल पुलिस ने आरोपी मां को हिरासत में लेकर पूछताछ शुरू कर दी है और बच्चे की पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आने का इंतजार किया जा रहा है।
क्या नाम है?
मेरा नाम ज्योति है।
ज्योति जी, क्या हुआ था?
तूने पूछा पहले वो जवाब दे।
मैं जो उससे पूछा मैंने कि इसको तूने क्या खिलाया है, लड़की कुछ नहीं बोल रही है। उसने छूटते ये कहा मेरे से कि मेरा था, मैंने मार दिया। और मैंने उसको बोला, मैंने कि अब भी बता दे, अब भी बता दे, नहीं बोल के दे रही। इसकी पीयर वालों से बात होती है इसकी, और कोई आके नहीं देता है। फ़ोन पे इसकी बात होती है, इसकी भाभी से भड़काती है।
विक्रम है इसका भाई।
और इसका भाई का नाम विक्रम है, और पीयर वालों के कहने पे चलती है। और घर यहाँ पर कोई इसका घर का आता नहीं है। तनख्वाह लाती थी, सारे पैसे वहीं पहुंचाती थी।
सब वहीं पहुंचाती थी सारी,
4 साल शादी को हो गए हैं, 1 रुपया भी आज तक इसने घर में नहीं दिया।
और हमसे और ले रखा है इसके भाई ने,
45-45 हज़ार, 50-50 हज़ार अपना इकट्ठा करके अपने पीयर पहुंचाती थी।
नौकरानी देती घर में।
आखिर बच्चे के मारने के क्या कारण उसने कुछ बताया?
अब ये वही बताए,
पुलिस वालों को इसने ये स्टेटमेंट दिया। पुलिस वालों ने पूछा कि तूने बच्चों को क्यों मारा, तो उसने ये कहा कि मैं कहीं, मेरे को घूमने फिरने को नहीं मिलता था, मैं कहीं जाती थी तो ये मेरा आगे का रोड़ा बनता था, मैंने इसलिए इसे मार दिया।
तो क्या इनके माइंडली कोई डिस्टर्ब है या ठीक ठाक है?
ऐसा तो कुछ ही नहीं है, सब पढ़ी लिखी है, समझदार है, जॉब करती है।
कुछ नहीं है।
कहाँ पे जॉब करती हैं?
आंगनवाड़ी में, ये रामगढ़ में।
कहाँ पे? रामगढ़।
हाँ जी।
करूँ सर तुषार।
क्या नाम है सर? तो सर जी क्या हुआ था?
सर मेरी भाभी ने मेरे बच्चे वो मेरे भतीजे को जहर दे के मार दिया।
क्या एड्रेस है?
J251 Jahangirpuri.
आखिर क्यों जहर दिया, क्या कारण?
क्योंकि वो रहना नहीं चाहती थी, तलाक मांग रही थी। हमने बोला ठीक है तलाक ले लो, लेकिन बच्चा हमारे पास रहेगा। क्या भी ठीक है, लेकिन आज सुबह सुबह उन्होंने जहर दे के मार दिया उसे।
क्या उनका कब अफेयर था किसी से?
अब ये तो पता नहीं सर, वैसे कह रही थी मैं रहना नहीं चाहती, रहना नहीं चाहती।
क्या बच्चे का माँ, अगर कब आपको पता चला कि बच्चा की मौत हो गई है?
हाँ वो पापा उसके आए हुए हैं, पोस्टमार्टम हो रहा है बच्चे का।
नाम है माया जी, क्या हुआ था बताइए।
मेरा नाम माया है। हमसे देखो, हमारी तरफ से तो कोई परेशानी नहीं थी। आए दिन यही कलेश करती थी, मेरे को जाना है, मेरे को जाना है, मुझे मरना है, मुझे मरना है। तो मैं ये समझाती थी इसको क्या बात है, क्या परेशानी है। मैंने कि हमें बता, तो कुछ बताती नहीं थी। कहती थी नहीं मेरे को नहीं कोई परेशानी नहीं है, कोई परेशानी। मैंने फिर मरने की क्यों कहती है? कहती नहीं मेरे को जाना है। मैंने कहीं जाना चाहती है तो मैंने कि ऐसे देखो जिद कर रही है तो अपने पीहर वालों को बुला लें, भाई वो पूछ लेंगे तेरे से क्या परेशानी है, हमारी तरफ से साथ कोई कमी हो तो मैंने कि वो बता देंगे हमारे को। कह रही नहीं मेरे को जाना है। इसके पीहर वालों को कितनी दफ़े फ़ोन करा, कोई पीहर वाला नहीं आता इसका।
अच्छा, ये जो आपकी बहू है कहाँ के हैं?
जी जी मैम, हरियाणा की तरफ मैम पड़ता है, वहाँ की है
अच्छा, तो आपको कब पता चला कि बच्चे के साथ में ये हादसा हुआ?
ये। तो कि सुबह कह रही है कि मेरे हाथ पैरों में दर्द हो रहा है। ठीक है, मैंने खाना वाना बना लिया, ऊपर सो रही थी, ऊपर रूम था तो ऊपर सो रही थी। तो मैंने कि चल, फिर मैं खाना वाना छोड़ के फिर मैं 10 बजे के टाइम 10-11 बजे गई। मैंने कि तेरी तबीयत कैसी है, चल दवाई ववाई लिया, चल आज दवाई दिला लो। कह रही नहीं नहीं अब मेरी तबीयत ठीक है आराम। मैंने कि बाबू कहाँ है? कह रही मम्मी बाबू अभी सो रहा है। अच्छा, तो मैं नीचे आ गई। नीचे आके मैं अपने काम करने लगी, घर का रोटी पानी अपने बर्तन सर्तन ये करने लगी। मैंने एक अपनी धोपती को भेजा, पर मैंने मामी से कही बाबू को लिया, तो उसको भी कह दिया अभी सो रहा है। मैंने इस लड़के को भेजा चाय लेके, इससे कही मैंने कही तो इससे भी कह रही सोने दो अभी सो रहा है, मैं अभी ले आऊँगी, नीचे लेके आ रही हूँ। तो नीचे लेके ही नहीं आई वो, मेरा दिल नहीं माना। फिर मैं गई, अब मैं 1 बज गया, 1:30 बज गया, मैंने कहा अब तक बाबू नहीं आया। नीचे ऊपर गई जे देखा जाके आवाज़ दी अंजू अंजू, तो ये बोली नहीं। फिर मैं तेज की बोली, इतने में मुझे भय सा लगा, मैंने क्या हो गया। लड़के को मैंने बुलाया अपने बीच वाले को फ़ोन करके, काम कर रहा था कहीं पे, तो वो भागा भागा आया, उसने उठाया बाबू को, ऐसे ही उठाया लड़के को, उसके मुंह से पानी झाग एकदम गिरने लगे। तो जैसे ही हम लेके एकदम नीचे भागे और दूसरी मोटरसाइकिल रोक के उस पर लेके सीधे यहाँ आ गए हम।
अभी तक दिल्ली पुलिस की क्या कार्रवाई रहा?
अभी तक तो देखो लेके गए हैं, अभी तक तो कुछ पता नहीं है।
आप लोग क्या चाहते हैं?
आप लोग क्या इसके पियर वाले ने क्या क्या, पियर वालों से रोज़ बात करती थी, उन लोगों ने क्या इसको सिखाते थे, क्या बढ़ते थे। इसका भाई है, भाभी है, माँ है, उन्हीं से बातें कर, जैसे वो कहते थे वैसे ही करती थी ये।
वैसे कोई नहीं आता था।
ये जिस बच्चे की मौत हुई है, कितने साल का है बच्चे का, क्या
2 साल का है, तीसरी में, मई में 2 साल का हुआ है, तीसरी में लगाई है।
क्या नाम था बच्चे का?
बच्चे का नाम मैं तो कृष्णा कहती थी, मयन था वैसे।